नमस्कार, स्वास्थ्य की YOGSHALA में आपका स्वागत है। मैं रमा बंसल।
और मैं ऋतु मिश्रा। रमा जी, बहुत से लोगों की क्वेरीज आ रही हैं कि weight loss पर भी आप लोग कुछ बताएँ।
हाँ जी रितु जी, बिल्कुल सही कह रहे हैं। कुछ लोगों के फोन्स मेरे पास भी आए हैं कि आप weight loss से संबंधित वीडियोस बनाएँ। और देखिए सही भी है, आजकल ये मोटापा बहुत बढ़ता जा रहा है, लोग ओवरवेट बहुत है, चाहे वो बच्चा हो या किसी भी उम्र का व्यक्ति हो। उसके कई सारे कारण हैं। अब lifestyle ही सबसे बड़ा कारण आप देख लीजिए।
आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। देखिए, lifestyle में आ, हम सभी का आ, खाना आ जाता है, चलना फिरना आ जाता है और सोना जागना भी शामिल है।
बिल्कुल। और ये सभी आजकल गड़बड़ है। लोग टाइम बे टाइम खाते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा खाते हैं, वर्कआउट नहीं करते हैं, सोने और जागने के टाइम भी गड़बड़ है।
बिल्कुल।
और दूसरा आजकल लाइफ में स्ट्रेस बहुत है।
हाँ जी, बिल्कुल।
ये स्ट्रेस भी हमारे वेट को बढ़ाता है, हमारे कार्टिसोल हार्मोन को रिलीज करता है, जिससे हमारा वेट बढ़ता है। लेकिन योगिक क्रियाएं करके हम स्ट्रेस को भी मैनेज कर सकते हैं और हम अपने वेट को भी कम कर सकते हैं। तो चलिए फिर देर क्यों करें, क्यों?
तो चलिए
क्योंकि हमारा उद्देश्य है आपको योग करवाना।
आपको योग करवाना। चलिए शुरू करते हैं। पहली एक्सरसाइज से शुरू करेंगे, लेकिन यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो उसे सब्सक्राइब करें।
बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें और हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करें।
चलिए शुरू करते हैं। पहली एक्सरसाइज, पीठ के बल लेट जाएं, दोनों टांगों को मिला लें, एड़ी पंजों को भी मिलाएं, पंजों को मिला करके आगे खींचेंगे। दोनों भुजाएं सिर के पीछे आसन पर लगा दें। अपनी श्वासों को भरें और अपने पूरे शरीर को तानें। पंजों को नीचे की ओर, दोनों हाथों को ऊपर की ओर खींचें। अब श्वास को बाहर करते हुए अपने पेट को अंदर की ओर खींचें, ज्यादा से ज्यादा अंदर। श्वास को भरें तो पेट बाहर, फिर से श्वास बाहर, पेट को अंदर लेके जाएं। श्वास भरते हुए पेट बाहर। जब आप इस तरह से करते हैं तो आप अपने टमी के फैट को कम करते हैं, साथ ही साथ हमारी कमर शेप अप होती है और हमारे हिप जॉइंट पर भी सुंदर प्रभाव पड़ता है। धीरे से दोनों हाथों को ले आए वापस, रिलैक्स हो जाएं।
चलिए करेंगे दूसरी एक्सरसाइज। उसके लिए भी आप एड़ी पंजों को मिला लें, दोनों टांगों को घुटनों से मोड़ें और घुटनों को पेट की तरफ ले आएं। दोनों भुजाएं आपकी शरीर के साथ रहेंगी। श्वास भरें और अपनी भुजाओं को सिर के पीछे और टांगों को बिल्कुल सीधा आगे की ओर खींच दें। आपकी एड़ियां आसन से पाँच छह इंच ऊपर रहनी चाहिए, जमीन पर नहीं छूनी चाहिए। खींचे भुजाओं को ऊपर और पंजों को नीचे। श्वास बाहर निकालते हुए वापस आ जाएं। घुटनों को पेट की तरफ और भुजाओं को शरीर के साथ लगाएं। घुटनों को दबाएं अंदर की ओर, पेट पर आने वाले दबाव को महसूस करें। श्वास भरते हुए फिर से टांगों को सीधा करें और भुजाओं को सिर के पीछे लेकर जाएं। आपकी पेट, कमर सबका एक्स्ट्रा फैट कम होता हुआ। श्वास बाहर निकालते हुए वापस आ जाएं। घुटनों को पेट की तरफ दबाएं। लटकी हुई तोंद जो होती है इससे वो ठीक होती है, हमारी ढीली पड़ी मांसपेशियां उनमें स्ट्रेंथ आती है। आ जाएं वापस, टांगों को सीधा कर लें और रिलैक्स हो जाएं। हर क्रिया के बाद थोड़ा रिलैक्स होना बहुत जरूरी। नेक्स्ट क्रिया के लिए दोनों भुजाओं को कंधों की सीध में दाएं बाएं फैला लें। हथेलियां आपकी आसन की तरफ हों और थोड़ी आसन पर दबी हुई हों। दोनों टांगों को मोड़ें, घुटनों को पेट की तरफ लेकर आएं, पंजों को नीचे की तरफ खींच कर रखें। इस क्रिया में आप ध्यान रखें आपके घुटने मिले रहेंगे और पूरे समय हवा में ही रहेंगे, आसन पर छुएंगे नहीं। श्वास को भरते समय घुटनों को दाईं ओर लेकर जाएं, पूरा दाईं ओर ले जाएं लेकिन हवा में रखें और गर्दन को घुमाते हुए बाईं ओर लेकर आएं। पूरा ट्विस्ट कर दे अपने आप को। सांस बाहर निकालते समय आ जाएं वापस। फिर से श्वास को भरें, घुटनों को लेफ्ट साइड करें और गर्दन को राइट साइड। फिर से हवा में ही रखें अपने पैरों को, अपने घुटनों को। सांस भरते हुए वापस आएं। पुनः श्वास भरें, घुटनों को दाईं ओर, राइट साइड और गर्दन को लेफ्ट साइड घुमा दें। नाभि के आसपास जमा हुआ आपका फैट दूर होता हुआ।
आ जाएं वापस। फिर से सांस भरते हुए घुटनों को लेफ्ट साइड और गर्दन को राइट साइड घुमा दें। इस क्रिया को आप 10-10 के तीन राउंड कर सकते हैं। आ जाएं वापस और इस तरह से रिपीट करेंगे तो बहुत ही जल्दी आपके फैट में कमी आएगी। दोनों टांगों को सीधा कर दें, भुजाओं को शरीर के साथ ले आएं और रिलैक्स हो जाएं।
आज की टिप, गुन, आपको गुनगुना पानी पीना है। जब आप मॉर्निंग में उठते हैं, आप इस तरह से बैठें और गुनगुना पानी करके उसको पिए। दिन भर गुनगुना पानी पिए और साथ ही साथ पानी को सिप सिप करके पिए। जो लोग भी इस weight loss करना चाहते हैं वो इन टिप्स को ध्यान में रखते हुए करें।
इसी तरह से weight loss करने के लिए हम और भी वीडियोस आपके सामने लाते रहेंगे। बस आप शुरू करें और हमारे साथ करते रहें, आपका अवश्य ही weight loss होगा। धन्यवाद।